नमस्कार, संभूर्ण विद्ध्यार्थी बाइबेनी अरलाई मेरो योट्यूब चैनल मा स्वागत छा आज मैले क्लास 12 फिजिक्स अंतरगत क्वान्टाइजेशन अफ इनर्जी अर्धात मोडन फिजिक्स मा रहेको क्वान्टाइजेशन अफ इनर्जी बने चैप्टर संग रिलेटेट नियूमेरिकल क्वेश्चन शरू लिए रायेको छू पहलो नमबर पहलो तपहर क्वेशन देखना हुंच याने रहेनोशक पहलो क्वेशन मा हमलाइ क्ये प्रोगली वेवलेंद बन चैप्टेन द ब्रोगली वेवलेंद अफ न्यूट्रन और कैनेटिक अनर्जी 150 इलक्रोन बोल्त बन था यान्नेकलनु पन्णे था वन्ने डि हमलाई 1.675 इन्टु 10 ती पावर माइनस 27 किलोग्राम छा प्लांक कॉंस्टेंट 6.6 इन्टु 10 ती पावर माइनस 34 जूल सेकेंड छा यह पनी हमलाई दियेगो छा यह हमलाई 2076 मा सोदियेगो क्वेश्चन थियो अब यहनुस आए अब यहमले डिप लोगली वेवेंच निकालना नाएता आमलाई lambda is equal to h upon p होनी तर फर्मूला पहला momentum था पावनू परेओ p था पावनू परेओ यह को लाई आमिशंगे वड़ा सुत्र छा यहनुस के सुत्र छा अंदा हिरे काइनेटिक इनर्जी भने आता p स्क्वार भाई 2m भाईन था p स्क्वार भाई 2m is equal to kinetic energy यह 2m लाई उतापट्टी लगनूस क्या आयो था? p स्क्वार is equal to 2m into kinetic energy p भन्या गत्या आयो था square root अने 2m into kinetic energy भाई अब यहनूस अब हैमिले साई क्यो गरनू सक्षा हम भने 2m भनेको ता mass of the neutron होनी ता ज्याने रगो लागी mass of the neutron होनी आता 1.675 into 10 to the power minus 27 kinetic energy भनेको 150 छा electron भोल छा electron बढ़लाई जून मा लगनू परेव 150 into 1.6 into 10 to the power minus 19 ले मल्टिप्लाई गरदा यो जून मा जान छा अब एत्ती यो पूरही गोता भाईली स्क्वार रूट निकालनों भावने you will get the value of P as this अब करसाईला अलगे ती क्याल्कुलेशन गरना मा पनी समाश्या भाई राख्या प्राय देखिन छा अब आले क्या गरनूस भने क्याल्कुलेटर मा इस्क्वार रूट दबावनोस यो सवय कॉरा लाइ ब्राकेट में राखनूस है पहला आनी एवटा इसक्वार रूट लिये रहा त्यसवाची ब्राकेट चूज गरनूस अनी तैसवाची सब पहला आई type गर दाई लास्टमाफ हेर इसक्वार लाई यो केरे ब्राकेट लाइब बंद गर दिनोस तेस बची एक्वल टू आनोस ठ्याक का यू इल गेट दा आंसर महलेबन तेसर ने यूटाइ उसमा निकाले गो हो इता अवा है हमले निकालनू परेओ डी ब्राउगली वेवलेंद त्यो बने आता लैमडा इस एक्वल टू था एक्वल पार माइनस 12 आनसर यो चैने हमी येसरी स्वाल्फ कर छांँ है ओके अब हम्मा अगाड़ी बडे लाएनोस असाथ द्यरे इंपोरेंट कोईशन रहे गो छा योटां एक्स रे ट्यू चाहिए रे टूब चाहिए एन एक्स रे ट्यू अपरेटेड एड़ दा डीसी प्रोड़क्शन कसरी हुँचता बन्दा है जब फास्ट मुविंग इलक्ट्रोन कुने वड़ा टार्गेट मा इस्ट्राइक गर छा त्यस बाटा चाहिने के के एमाउंट मा ता हीट बनी उत्पन्ना हुने बर रिडियाशन बनी आऊ छा तरह एक्सरे धरे कम निश्किन चाह पायो calculate the number of electrons striking per second एक सेकेट मा कती ओडा इलक्ट्रोन हरो त्यों टार्गेट मा ठोकी राखे को वलानता त्यों आमने निकालनू पड़ने चाह और थात n बाइ-t को वेलू निकालनू पड़ने चाह एंड the velocity of the incident electrons बने रपनी निकालनू छा अब एसको लागी ता बाइक के ग अपरेट हुना को लागी येती बोल्टेज चाइन छा, हाई पोटेंशियल डिफ्रेंश चाइन छान दा, किना मने हाई पोटेंशियल डिफ्रेंश पहेना बनता त्यो एकसेलेरेट है हुदाई न, एकसेलेरेट गराऊनो को लागी चाइन, हाई पोटेंशियल डिफ्रेंश अथवा अपरेटिंग वोल्टेज भी बराबर 10 किलो वोल्ट ये नुस किलो वोल्ट आई वोल्ट मा लगना था 10 to the power 3 अर्थाथ 1000 ले मल्टिप्लाई गरने हो 10 into 10 to the power 3 गरता कदी बहुत 10 to the power मा फोर भायो अब rate of the heat प्रोडूसेश हीट at the target अब यो जब इलक्ट्रोन तेव टार्गेट मा ठोकिन जा त्याना तेवीट डेबलोप हुन छा हीट कसरी डेबलोप भुदाई शता बन्दा हीट प्रोडूसेश at the rate of बन्जाए नो rate of heat produced जला हैमें पावर बनी बननो सक्छाओं किना मने हमलाए वाट दी राखेगो छन था 720 वाट भनेवाची तत्य ता पावर हो तेसकानले rate of the heat produced भनेगो पावर P is equal to 720 वाट यो जाए हीट प्रोडूसेश ने पावर हो हीट प्रोडूसेश ने rate हो अब इनर्जी कनवर्टे टुदा याक्सरे याक्सरे मा कती इनर्जी कनवर्ट हुदाईश दा 0.5% हुदाईश अनि इनर्जी कनवर्ट तेसका हीट मा कती कनवर्ट भादा किनाने टोटल दावा हमले इंसिडेंट को 100% माने हो त्यो माद ते 0.5% के माग गवता याक्सरे मा गवा बागी जाएँ अब बागी का गवता भाई नुस्ता बागी तो हीट मा गवा लांता किनाने ताच्छा ते कोलिजन ले गड़दा हीट तेसमा हीट एबलोग हुदा त्यो 100 बाट 0.5% गड़ाउदा 99.5% आयो टोहर रहा पंड़नीची अब इसमा हमा आमने के जानुस्ता पावर को शुत्र पी एकल डू आई इन्टु भी उन्च तब यहले था पनी छ अब अब यहले को लागी जुन हीट जुन हीट डेवक किना मने हीटिंग इफेक्ट अब करेंट वहने चाप्टर नहीं तब यहले पणनु भाच पावर पीज इकल डू आई इन्टु भी अब रेट ऑव हीटड डेवलोफ़ अरथाथ पावर भनेगो मैले 720 राखे अब यहतो हीट को डेवलोफ़ हने पावर होने तो अब यहको डेवलोफ़ लुनी तो तो टोटल पावर भुलागी हो अब यहसको कती परसेंट मात्र हीट हो दाखिधि 99.5% हो हीट माद डेवलोफ़ कनवट हुने तेसकाणले पावर भन्नेको चाएं अब या नेरक लागत पायर यहनु शक्ना हुन छा हम्रों पावर भन्नेको 720 इस इक्वल टो यहनु चाहिए 99.5% बन्योंची डिवाइड़ बाई 100 इन्टु करेंट बन्नेको आई अनि बोल्टेज बन्ने आकी बहता भी भय अब एसकोट हमा 720 राखाऊं एला एले भाग गरों आई यह चदैच अनि बोल्टेज बन्नेको 10 to the power 4 अब यावट करेंट को वहलू निकालता खेरी अब एलाए डिवाइड करनो 0.07 to ampere आयो अब यहनु शाहिए अब हमलाए के थाचा अबन्योंची करेंट आई भन्ने यह चाहिए अब आधर एलेक्ट्रोन होला ता बन्नों सकीता है ना चार्ष तो देरहीपनी उन्न सक्छ तेशना ले q इकल टू y e बहने तो पढ़न्नु बाहाचा तो नाले अब साहिए तो बाहले यह अब शाहिए अब आप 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 ऍट्राइकींग इलेक्ट्रोन पर सेगेंड यान इन्टू y i भने लेगे अंगी अब आई बहने हामले कस्तो निकाले होता यान e निकालनु निकालनु पन्ने हमले केछ न को भेलू रू अप्पन e AO अब आई बहनेक अ आमले निकाली सकेगा छाँ, 0.072 Ampere छाँ, अने इलक्ट्रोनिक चार्ज को भेल्लू 1.6 x 10 to the power minus 19 छाए, रा एस बची जाए ता पाएको कती आउचा ता यो डिवाइट गर दाखेरी, बन्दाखेरी, 4.5 x 10 to the power मा 17 बने रा, एसको भेल्लू आउचा, अब तेस बची आमले क आउचा, काइनेटिक इनर्जी को फर्मुलाए 1 by 2 Mb2 हुँचा, काइनेटिक इनर्जी भन्याद आद E into V हो, E V is equal to 1 by 2 Mb2, निया बाट V square इकल्ट को त्याद है नोस, तो यो 2 त अपटी मुल्टिप्लाई गरनोस, 2 E V अपन माया मायो, अब वेलोसिटी V equal to के गरना पाई एलाइपन तवाएवट अब हो टाई पटक मायो केन काल्कुलेट रखै काल्कुलेटर रखै काल्कुलेटर बाट अब रखै निकालनोस, अने, एस बाटा तवाएवज भाग गरता हरी, 5.92 इन्टु 10 थी पावर माह 7 मिटर पर सकेंड आँछ, रहयो भने आजै तवाएगो कतीव ने बहता 6.7 इन्टु 10 to the power 7 meter per second बने रहा एप्रोक्समेटली 5.9 बनेगो तब आई 6 लेखना सक्ना मुन्छा अही तेश बजी अगारे बढ़ाऊ है में question number 3 मैं calculate calculate the wavelength of electron which has been accelerated through a potential difference of 200 volt take the mass of electron हमलाई चाहे दी राखेगो छा अने एसको चाहे ने plank constant में दीएगो छा यो चाहे आमलाई 2075 माश हो देगो थियो ज्यानर पने आमरे actually wavelength भनेको दीब्रोक्समेटली वेब्लेंद नहीं हो matter wave को लागे दीब्रोक्समेटली नहीं धियो गोछ वेब्लेंद तेश आले lambda निकालनोच हमलाई चाहे नोश्त calculate the wavelength of electron wavelength भनेको दीब्रोक्समेटली wavelength भने सेंस माँआ हो ये wavelength lambda निकालनोच विचाह बिण एक्सेलेरेटेटर्ट्च थू पोटेंशल डिफ्रेंस आप 200 volt बनेको पोटेंशियल डिफ्रेंस भी वराबर 200 भोल भयो मास अब द इलेक्ट्रोन एती भयो एदनो सहे अब अगी काई स्टायल ले जानुश किनो ने हमलाई द ल्यामड़ा इकल तो द एच बाई पी हो अब अगाडी बनाँश है अगाडी बढ़्चों माँआब question number अगाडी बढ़्चों माँआ question number 4 माँ hydrogen atom is in the ground state बनेगोचा एवड़ा hydrogen atom ground state माँचा ground state माँचा बने तबाए की लेखना पाउन हुँँचा N1 is equal to 1 लेखना पाउन हुँचा एना तेसको quantum number principal quantum number बनेगो तो 1 भय नी त what is the quantum number to which it will be excited by absorbing photon of energy एती मन्च अब त्यो एटोम ले एती energy भयगो photon लाई absorb गरदा अथवा 12.75 electron volt energy बनेगो उलाई photon लाई अर्था light लाई absorb गरदा अब तपाईगो चाएं एसको कति हो quantum number अथवा कतियों state मा कुण state मा पूग लाई बनेगो निकालनू पर्यों अब hydrogen atom in the ground state यानवा इकल टू 1 लेख दियों कुण state मा पूग छता अब what is the quantum number to which it will be excited कुण state मा एक्साइट हुन छता बनेशी एन्टू को भेलनू निकालनू पर्यों अने अबजोब गरेगो इनर्जी कती शता 12.75 इलक्टोन बोल्ट सा मा लेके लेखे E2-E1 is equal to 12.75 तब आगो एस तो शन्ता यानवा यो state मा एसको इनर्जी सा E1 अब एले फोटोन लाई अबजोब गरदा है यह यह याँ पूग छा E2 पूग छा E2 मा पूग छा light light लाई अबजोब गरदा है यह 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 इनर्जी पायर अपूग यह आखिर मा उले पायगो इनर्जी भने आको कती हो था E2-E1 होनी तब वो त्यों नुशार चाहिए हमले E2-E1 बराबर 12.75 इलक्टोन बोल्ट लेखे हूँ तेदी बेला E1 is equal to यह फर्मोला लाऊनो पाऊनों नुशा कुनि बेला मात्रे when you are expressing energy in terms of electron बोल्ट अबजोब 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 लागिता हमला energy electron बोल्ट माई दिया चा तेवानान हमी क्यो गरनुशा अबा पाइला E2-E1 निकाला किना हमला बेल्लू बनि E2-E1 कई दियाको छ अबा E2-E1 मन्नों आहे E2 बनिया केवाता यहनों फास्ता minus 13.6 अपन मा E2 लागिता अबा state n2 होला निता यह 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 n यह n ha बने यह e2 मनेको मैले या n2 लेहती है तो state माला है थाचाई न रो e1 मनेको तो e1 मनेको फर्स्ट state हो ground state हो यहनुसता e1 मनेको ground state मात n1 is equal to the 1 छा तेसकाणले मैले क्यो गर दिये ग्याने रो minus यहनुसता minus अने यह e1 को फिर क्यो उदर अचा minus 13.6 अपन n2 होंजा n1 को स्क्वार होंजा यहनुसार अव मैले यहा क्यो गर देशो यहनुसाई यह difference मनेको चाई e2 minus e1 को difference मनेको यहती छा अने मैले क्यो गर यहनुसता minus 13.6 लाए मैले कमन निकाल दिये बाइर यहता पट्टी 1 by n2 को स्क्वार बाकी छ minus minus multiply गरता यहनुसाई अब हैम्रो यहनुसाई एकसी नाई अब हैमले एशो भयो खासमा यह minus multiply गर प्लस भयो फेरी पने हमले यह minus लाए पने बाइर निकाले राहिया बनाले यहा फेरी minus अई बचियो निता उस्ते बिजार गनुसाई यह minus ले बिद्र मल्टिप्ला गरता प्लस अब है अब यह 13.6 लाए उतापट्टी फ्याक दिनोस यह minus लाए पनी अब यह 1 लाए पनी उतापट्टी लग नोस्ता अणि 1 बाइ एन टू को स्क्वार इस इक्वाल टू एती minus एती plus 1 भयो उताग दाहरा अब यह जोड दाहरी 1 बाट यह घट्यो 0.0625 भयो अनि एन टू को स्क्वार इस इक्वाल टू कति बहो त यह लाए अपन मा जाने भो 16 आ半ि 17 और अनि N2 भने को रूट आवर 16 बने बचे चा आमडो रूट आवर 16 उने भो रूट आवर 16 हो दाहरे N2 को बयल्व जाने तप pessoðर आवू ला हके यह धोatt अब यह रूपिस्ञे को बर न हैने स्क्वार रूट अब और गन्दा आए तो 4 आयों यहा था ओके अब यह प्रोटोन को वेबलेंद निकाल अब इस तो खालको तवाला आइडिया भईशेगे गोछा है आमरो साइट दोस्तरों तेस्रों मोडेल हो ये टाइप को अब पोटेंशिल डिफ्रेंद दियेगोछा बनेशे आमले चाहें 20 किलो बोल्ट बनेशा मने ये लाइ चाहें भोल्ट मा लगता हैरी कीलो लाइ लगता हैरी 10 to the power 3 वनेख 120 भईओ मारस मनना लेका चाहें मास मनेखा चाहें आमरो 1.67 10 to the power minus 27 भईओ अब काईनेट इट ले इनर्ची वने आजा excited energy को शूत्र तो आमरो क्यो पी स्क्वार अपन मां टू एम हो इज इकल टू इभी अगी कोई जोस्तो पी भने को रूट अबर मां टू एम इभी भयो अने एस पसाड़ी साए हामें अगारी बढ़ दाखेरे ते अब अगे अगे अनेरा मोमेंटम निकाल देपनी हुन्तियों मैंले अब यो मोमेंटम को बैलू याँ राखे अगे एच बाई पी पी गोठामा टू एम इभी भने रा राखे एच को बैलू चाहे माईले सब्टिट्यूशन गर दे एम भने को चाहे तपाईको मास अब दो प्रोटोन हो यो वैलू 1.67 10 to the power minus 27 अनी इवने को चार्ज अब दे लेक्ट्रोन 1.6 10 to the power minus 19 अनी voltage बने को चाहे एती चाहे 20,000 गर दा है तपाईले यो कुरालाई एच को रूटले बाग गरन बहब बने एती आवचले अब दा है ओके तो थैंक्यू बेरिमाच माईले अईलेको पहलो पार्ट बने रहे एस माँ एती उटा राखे गोशू मा औरको पार्ट माँ बा